Hello students, how are you? Welcome to my YouTube channel Pankaj Physics Gulati. Students, आपको इस चैनल पर ना केवल graduation and post graduation physics के टॉपिक्स की सबसे आसान एक्सप्लेनेशन देखने को मिलती है, बल्कि आपको साथ के साथ ये भी बताया जाता है कि आपको एग्जाम में क्या और कैसे लिख के आना है, ताकि आप सिर्फ एक वीडियो देख के ही अपने नोट्स बना सकें और एग्जाम्स में बहुत अच्छे मार्क्स ला सकें। तो स्टूडेंट्स, आज ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पाइए नोटिफिकेशन मेरी नई वीडियो का सबसे पहले। इसी कैटेगरी में आगे बढ़ते हुए आज हम बात करेंगे एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में जिसका नाम है wilson cloud chamber. देखिए स्टूडेंट्स, wilson cloud chamber एक प्रकार का न्यूक्लियर डिटेक्टर है, एक प्रकार का पार्टिकल डिटेक्टर है, जो ना केवल nuclear radiations means ionizing particles जैसे कि अल्फा बीटा पार्टिकल्स को डिटेक्ट करने के काम आता है, साथ के साथ इसके द्वारा हम nuclear radiations means ionizing particles के पाथ को विजुलाइज भी कर सकते हैं, ऑब्जर्व भी कर सकते हैं in the form of tracks. Wilson cloud chamber को सबसे पहले इन्वेंट किया था सी टी आर wilson ने इन नाइनटीन इलेवन, और ये कहाँ पर इन्वेंट किया था इन्होंने? कैवेंडिश लेबोरेटरी है यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज यू के के अंदर, वहाँ पर इसकी इन्वेंशन हुई थी। और ये इन्वेंशन जो है वो न्यूक्लियर एंड पार्टिकल फिजिक्स के फील्ड में बहुत बड़ी इन्वेंशन मानी जाती है, क्योंकि wilson cloud chamber के द्वारा हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट सब एटॉमिक पार्टिकल्स को डिस्कवर किया, जैसे कि पॉजिट्रॉन्स एंड म्यूऑन्स। तो स्टूडेंट्स, आइए देखते हैं कि अगर एक टॉपिक आपको एग्जाम में पूछा जाता है तो आप इसके स्टार्टिंग के इंट्रोडक्शन में क्या लिख के आएंगे, आइए पहले वो देख लेते हैं। In the field of nuclear and particle physics, Wilson cloud chamber is the most fundamental device to detect and to observe the path of different types of nuclear radiations or ionizing particles like alpha, beta particles, et cetera. देखिए students, Wilson cloud chamber nuclear and particle physics के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट nuclear detector है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्टिकल डिटेक्टर है, जो क्या करने के काम आता है, nuclear radiations means ionizing particle जैसे कि अल्फा बीटा पार्टिकल्स को डिटेक्ट करने के काम आता है। और साथ के साथ इस डिवाइस के द्वारा हम न्यूक्लियर रेडिएशंस के पाथ को ऑब्जर्व भी कर सकते हैं, विजुलाइज भी कर सकते हैं in the form of tracks. It was invented by C T R Wilson in nineteen eleven in Cavendish Laboratory, University of Cambridge, U K.
ये सबसे पहले इन्वेंट किया था सी टी आर wilson नाम के साइंटिस्ट ने, जिनके नाम के ऊपर इस चैम्बर का नाम पड़ा, इस न्यूक्लियर डिटेक्टर का नाम पड़ा। नाइनटीन इलेवन में इन्वेंट किया गया था, कैवेंडिश लेबोरेटरी है यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज यू के के अंदर, वहां पर इसकी इन्वेंशन की गई थी। It helped in the discovery of positrons and muons. इसने बहुत ही इंपॉर्टेंट सब एटॉमिक पार्टिकल्स जैसे कि पॉजिट्रॉन्स एंड म्यूऑन्स की डिस्कवरी में हेल्प की। तो स्टूडेंट्स, इतना लिखने के बाद आप इस टॉपिक की थ्योरी में और क्या ऐड करके आएंगे वो हम देखेंगे आने वाले सेक्शंस के अंदर। तो चलिए स्टूडेंट्स बढ़ते हैं आगे। देखिए स्टूडेंट्स, अब बारी तो थी डिस्कस करने की principle of Wilson cloud chamber को, बट पहले हम construction and working of Wilson cloud chamber समझेंगे, उसके बाद principal में क्या लिखना है आपने उसकी बात करेंगे, तभी आप principle of Wilson cloud chamber को अच्छे से समझ पाएंगे। बट एग्जाम में आपने इंट्रोडक्शन के बाद principal ही लिखना है। यहाँ पर हम principal को सबसे लास्ट में डिस्कस करेंगे फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। तो सबसे पहले हम बात करेंगे construction of Wilson cloud chamber की। तो आप हेडिंग बनाएंगे construction. देखिए स्टूडेंट्स, wilson cloud chamber का जो स्कीमेटिक डायग्राम है वो कुछ इस प्रकार से होता है। इसके मेन मेन कंपोनेंट्स क्या होते हैं, देखिए स्टूडेंट्स, इसका सबसे मेन कंपोनेंट होता है एक सिलेंड्रिकल चैम्बर। ये जो आप देख रहे हैं एक चैम्बर शेप है यहाँ पर, और ये सिलेंड्रिकल शेप का एक चैम्बर होता है, और इसके ऊपर हमने एक ट्रांसपेरेंट ग्लास कवर लगाया होता है, और इसके बॉटम पे हमने एक मूवेबल पिस्टन जो है वो अटैच किया होता है, जो ऊपर एंड नीचे बड़ी आसानी से बड़ी स्मूथली ऊपर नीचे जो है ये हो सकता है। यहाँ पर हमने दो विंडोज दी होती हैं, window W one, window W one हमने क्यों लगा रखी है, ताकि हम यहाँ से लाइट जो है वो एंटर करवा सके, और ये लाइट जो है यूजुअली मरकरी वेपर लैंप के थ्रू एंटर करवाई जाती है। मरकरी वेपर लैंप जो है हमें वाइट लाइट देता है, तो यहाँ से वाइट लाइट जो है वो चैम्बर के अंदर डालने का प्रोविजन होता है थ्रू this window W one. और यहाँ से इस विंडो से हम न्यूक्लियर रेडिएशंस, जिन न्यूक्लियर रेडिएशंस को हमने डिटेक्ट करना है, जिनके पाथ को विजुअलाइज करना है, जिनके पाथ को ऑब्जर्व करना है, वो न्यूक्लियर रेडिएशन जो है वो हम इस विंडो से एंटर करवाएंगे। यहाँ पर न्यूक्लियर रेडिएशन का जो सोर्स है वो चैम्बर के बाहर है। आप चाहें तो न्यूक्लियर रेडिएशन के सोर्स को चैम्बर के अंदर भी रख सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और इस चैम्बर के अंदर हमने भरा होता है एयर, जिसको हम सैचुरेट करवाते हैं विद वाटर वेपर्स। देखिए स्टूडेंट, सैचुरेटेड सॉल्यूशन का मतलब आपको पता है, सैचुरेटेड सॉल्यूशन वो सॉल्यूशन होता है जिसमें सॉल्यूट जो है सॉल्वेंट के अंदर घुलना बंद हो जाता है। जब आप एक ग्लास ऑफ वाटर के अंदर चीनी घोलना शुरू करते हैं तो एक पॉइंट ऐसा आता है जब चीनी चीनी घुलनी बंद हो जाती है और वो सॉल्यूशन जो है वो सैचुरेटेड हो जाता है।
एयर जो है एक डेफिनेट प्रेशर एंड टेम्परेचर के ऊपर एक definite amount of water vapour जो है वो कंटेन कर सकती है। The maximum amount of water vapours are present in air, तो हम कहेंगे यहाँ पर एयर जो है वो सैचुरेट हो चुकी है वाटर वेपर से। तो यहाँ पर हमने एयर फील करनी है जिसको हमने वाटर वेपर से सैचुरेट किया हुआ है। इस चैम्बर की वर्किंग में जो कुछ हमें यहाँ पर ऑब्जर्व होगा, अगर हमने उसको विजुलाइज करना है, उसके फोटोग्राफ लेने हैं, तो हमें यहाँ पर कैमरा भी एडजस्ट करना होता है at the top of this glass window. यहाँ पर हम कैमरा रखेंगे और ये कैमरा जो है इस चैम्बर के अंदर जो कुछ भी हो रहा होगा उसको हमें उसकी हमें फोटोग्राफ्स निकाल के देगा और उन्हीं फोटोग्राफ की हेल्प से हम न्यूक्लियर रेडिएशंस के इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स का पता लगा पाएंगे। तो स्टूडेंट्स आइए देखते हैं कि CONSTRUCTION की थ्योरी में आप क्या लिख के आएंगे। The schematic diagram of Wilson cloud chamber is shown in figure. यहाँ पर आपको एक स्कीमेटिक डायग्राम जो है वो शो किया हुआ है wilson cloud chamber का। तो इसकी CONSTRUCTION को हम पॉइंट्स में स्टडी करेंगे। Number one point, it consist of close chamber with a transparent glass window at its top. देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर एक हमारे पास क्लोज चैम्बर होता है, सिलेंड्रिकल शेप का होता है और इसके ऊपर एक ट्रांसपेरेंट ग्लास विंडो लगाई होती है and a movable piston at its bottom. और इसके नीचे यहाँ पर एक मूवेबल पिस्टन लगाया होता है जो ऊपर एंड नीचे जो है बहुत ही स्मूथली मूव कर सकता है। There are two windows W one and W two provided on both sides of chamber. यहाँ पर दो विंडोज दी जाती हैं, W one and W two, दोनों का अपना अपना काम होता है। आइए देखते हैं क्या टास्क परफॉर्म करती हैं ये। One window W one on left hand side is used for entry of light inside the chamber. यहाँ पर जो विंडो दी गई है W one left hand side of chamber में, ये क्या काम करती है, यहाँ से हम लाइट जो है इस चैम्बर के अंदर एंटर करवाते हैं। एक्चुअली यहाँ पर बिल्कुल अंधेरा होता है, अगर हमने चैम्बर के अंदर क्या हो रहा है उसको ऑब्जर्व करना है, उसकी फोटोग्राफ्स निकालनी है इस कैमरा की हेल्प से, तो हमें इस चैम्बर को इल्यूमिनेट करवाना पड़ेगा और वो इल्यूमिनेशन हम करवाएंगे इस लाइट के थ्रू, जो कि हम मरकरी वेपर लैंप से इसके अंदर एंटर करेंगे थ्रू this window W one. तो स्टूडेंट्स आइए देखते हैं आगे। While the other window W two on right hand side is used for entry of nuclear radiation inside the chamber. जबकि जो राइट हैंड साइड में आपको विंडो दी गई है डब्ल्यू टू, यहाँ से हम न्यूक्लियर रेडिएशन, जिन न्यूक्लियर रेडिएशन को हमें टेस्ट करना है, जिन न्यूक्लियर रेडिएशन को हमें डिटेक्ट करना है, जिनके पाथ को विजुलाइज करना है, वो एंटर करवाई जाएंगी चैम्बर के अंदर थ्रू this window W two. तो स्टूडेंट्स इतना लिखने के बाद आप CONSTRUCTION में और क्या लिख के आएंगे वो हम देखेंगे आने वाले सेक्शंस के अंदर।
तो स्टूडेंट्स आइए देखते हैं कि CONSTRUCTION की थ्योरी में और क्या लिख के आएंगे। फर्स्ट पॉइंट में आप एक और लाइन ऐड करेंगे, the source of nuclear radiation can also be placed inside the chamber. Nuclear radiation के सोर्स को आप चैम्बर के अंदर भी रख सकते हैं। हमने इस केस में न्यूक्लियर रेडिएशन के सोर्स को बाहर रखा हुआ है, जहां से न्यूक्लियर रेडिएशन निकल के इस विंडो डब्ल्यू टू के थ्रू इस चैम्बर के अंदर एंटर कर रही हैं। अब second point, a camera is also fitted over the top glass window to capture और photograph the path of ionizing particles. देखिए स्टूडेंट्स, जब nuclear radiations mean ionizing particle जो है जब इस चैम्बर के अंदर एंटर करेंगे तो वो अपने निशान छोड़ते हुए जाएंगे, ट्रैक्स फॉर्म करते हुए जाएंगे। ये बिल्कुल आपको ठीक वैसे ही दिखाई देगा जब एक जेट एरोप्लेन आसमान में मूव करता है तो वो अपने पीछे जो है एक धुएं की लकीर छोड़ता हुआ जाता है। दूसरा एग्जाम्पल आप इस बात का ले सकते हैं, जब आप किसी हैवी ऑब्जेक्ट को किसी मिट्टी के ऊपर या रेत के ऊपर घसीटते हैं तो उसके निशान जो हैं वो आपको दिखाई देते हुए चले जाते हैं। ठीक वैसे ही ट्रैक्स आपको यहाँ पर ऑब्जर्व होंगे और उस ट्रैक्स को फोटोग्राफ करने के लिए, कैप्चर करने के लिए आपको ग्लास विंडो के ऊपर कैमरा भी लगाना होगा और जो फोटोग्राफ्स मिलेंगी वो आयनाइजिंग पार्टिकल्स के बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको देंगी, जैसे कि उनकी रेंज क्या है। तो स्टूडेंट्स आइए देखते हैं आगे और क्या लिखेंगे आप। Third point, the chamber is filled with air with which is saturated with vapours of liquid having low boiling point like water और अल्कोहल। इस चैम्बर को भरा जाता है एयर से, जिसको हम सैचुरेट करते हैं किसी ऐसे लिक्विड से जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम हो, मीन्स वो लिक्विड जो है वो वोलेटाइल होना चाहिए, जैसे कि वाटर या फिर आप अल्कोहल जैसे कि इथेनॉल या मिथेनॉल के वेपर से भी एयर को सैचुरेट कर सकते हैं। सिंप्लिसिटी के लिए हमने एयर को यहाँ पर वाटर वेपर से सैचुरेट किया किया हुआ है। तो स्टूडेंट्स CONSTRUCTION हो गई है कंप्लीट। इसके बाद हम बात करेंगे working of Wilson cloud chamber के बारे में। तो स्टूडेंट्स आइए बात करते हैं working of Wilson cloud chamber की। Working of Wilson cloud chamber को हम तीन पॉइंट्स में डिस्कस करेंगे। फर्स्ट पॉइंट में हम क्या करेंगे, फर्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, इस पिस्टन को तेजी से नीचे की तरफ लेके जाएंगे तो पिस्टन जो है वो अपनी न्यू पोजीशन में आ जाएगा, इस पोजीशन में आ जाएगा पिस्टन। पिस्टन को हमने नीचे की तरफ पुल कर दिया है तो पिस्टन जो है जो पहले यहाँ था वो यहाँ पर आ गया। उसकी वजह से क्या होगा, जो एयर का वॉल्यूम है जो पहले इतना था इस चैम्बर के अंदर, वो एक्सपैंड होके वो इंक्रीज होके इतना हो जाएगा। जब इस पिस्टन को नीचे की तरफ मूव किया जाएगा तो एयर का जो वॉल्यूम है इस चैम्बर के अंदर वो इंक्रीज हो जाएगा। और हम जानते हैं वॉल्यूम और प्रेशर के बीच में एक रिलेशनशिप होता है, अगर वॉल्यूम बढ़ेगा तो प्रेशर डिक्रीज होगा और प्रेशर अगर डिक्रीज होगा तो टेम्परेचर जो है वो भी डिक्रीज होगा, क्योंकि प्रेशर एंड टेम्परेचर जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं। तो मीन्स अगर हम इस पिस्टन को नीचे की तरफ मूव करते हैं तो एयर का वॉल्यूम इंक्रीज होगा और उसका टेम्परेचर जो है वो नीचे चला जाएगा। मीन्स यहाँ पर एडियाबैटिक कूलिंग होगी एयर की due to adiabatic expansion of air. यहाँ पर एडियाबैटिक एक्सपेंशन क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि यहाँ पर सिस्टम से सराउंडिंग में कोई भी हीट ना तो गई है ना ही सराउंडिंग से सिस्टम में आई है। मीन्स यहाँ पर जो एयर एक्सपेंड हो रही है वो विदाउट एनी हीट लॉस हो रही है, बट यहाँ पर टेम्परेचर जो है एयर का वो नीचे जाएगा और एयर जो है वो कूल हो जाएगी। और जो पहले एयर सैचुरेटेड थी विद वाटर वेपर्स, अब वो सुपर सैचुरेटेड हो जाएगी with water vapours. Saturated and super saturated में क्या डिफरेंस है ये हम एक एग्जांपल से समझ सकते हैं। मान लीजिए स्टूडेंट्स एक पर्सन को तीन रोटी की भूख है, तो अगर आप उसे तीन रोटियां खिला देते हैं तो वो सैचुरेट हो जाता है। अगर एक पर्सन है जिसको तीन रोटी की भूख है, अगर आप उसको चार रोटियां खिला देते हैं तो वो सुपर सैचुरेटेड स्टेट में चला जाता है। आप इस एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। मीन्स एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर एयर जितना वाटर वेपर कंटेन कर सकती थी अब उससे भी ज़्यादा कंटेन कर रही है। मीन्स एयर जो है वो सुपर सैचुरेट हो गई है विद वाटर वेपर्स। तो फर्स्ट पॉइंट में आप ये लिखेंगे working. First point, the piston is pulled downwards, the volume of air in the chamber would be expanded. जब आप पिस्टन को नीचे की तरफ मूव करेंगे तो एयर का वॉल्यूम जो है चैम्बर में वो इंक्रीज होगा। अगर वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है तो प्रेशर डिक्रीज होगा, प्रेशर डिक्रीज होगा तो टेम्परेचर डिक्रीज होगा एंड टेम्परेचर गोज डाउन, और टेम्परेचर जो है वो नीचे चला जाएगा। And air in the chamber is cooled adiabatically, means यहाँ पर एयर की कूलिंग हो रही है under adiabatic conditions and become super saturated with water vapours. और जो पहले एयर सैचुरेटेड सैचुरेटेड थी विद वाटर वेपर्स, अब वो सुपर सैचुरेट हो जाएगी, सुपर कूल हो जाएगी विद वाटर वेपर्स। तो फर्स्ट पॉइंट हमने ये देख लिया। इसके बाद क्या होगा working में वो हम स्टडी करेंगे आने वाले सेक्शंस के अंदर। तो स्टूडेंट्स फर्स्ट स्टेप में हमने क्या किया था, यहाँ पर पिस्टन को नीचे मूव किया था जिससे एयर का वॉल्यूम जो है वो इंक्रीज हुआ था, जिसकी वजह से प्रेशर डिक्रीज हुआ था। प्रेशर डिक्रीज हुआ था तो टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज हुआ था और एयर की एडियाबैटिक कूलिंग हुई थी और एयर जो कि सैचुरेटेड थी वाटर वेपर से वो सुपर सैचुरेटेड स्टेट में चली गई थी। आइए बात करते हैं सेकंड पॉइंट ऑफ working की। सेकंड पॉइंट में आप क्या करेंगे, जिन न्यूक्लियर रेडिएशंस को आपने डिटेक्ट करना है, जिनके पाथ को आपने विजुलाइज करना है, वो आप डब्ल्यू टू विंडो से इस चैम्बर में एंटर करवाएंगे। तो जैसे ही न्यूक्लियर रेडिएशन इस चैम्बर में एंटर करेंगी वो एयर मॉलिक्यूल्स के साथ इंटरेक्ट करेंगी और अपनी एनर्जी जो है एयर मॉलिक्यूल्स को ट्रांसफ़र करेंगी, जिसकी वजह से एयर मॉलिक्यूल के आउटर मोस्ट शेल में जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होगा वो नॉकआउट हो जाएगा। मीन्स यहाँ पर एयर मॉलिक्यूल्स की आयोनाइजेशन होगी और इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाएगा, जिसकी वजह से एक अनायन मीन्स एक नेगेटिव चार्ज, और जिस एटम में से इलेक्ट्रॉन बाहर निकला है वो एक पॉजिटिव आयन में कन्वर्ट हो जाएगा, मीन्स कैटायन में कन्वर्ट हो जाएगा। मीन्स यहाँ पर कैटायन और अनायन का एक पेयर प्रोड्यूस होगा, बहुत सारे आयंस प्रोड्यूस होंगे। तो स्टूडेंट्स एक पॉजिटिव आयन होगा, एक नेगेटिव आयन होगा। मीन्स जहाँ जहाँ पार्टिकल जो है, आयनाइजिंग पार्टिकल जो है वो जहाँ जहाँ से गुजरेगा वहाँ वहाँ पर क्या होगा, पॉजिटिव आयंस की लाइन बन जाएगी। ये पॉजिटिव नेगेटिव आयंस की जो लाइन है ये एक्चुअली चार्ज पार्टिकल के पाथ को रिप्रेजेंट कर रही है, और जो वाटर वेपर्स थे यहाँ पर उनको एक न्यूक्लियाई मिल जाएगा जिनके ऊपर वो कंडेंस हो सकते हैं। अब ये मैं क्या कह रहा हूँ इसको हम एग्जांपल से समझ सकते हैं। स्टूडेंट्स, आप एटमॉस्फेयर में जो एयर देखते हैं उसमें कुछ ना कुछ ह्यूमिडिटी होती है। वो ह्यूमिडिटी आप कैसे विजुलाइज कर सकते हैं? अगर आप एक ठंडे पानी के गिलास को टेबल पर रख देते हैं तो उसको आप कुछ देर के बाद अगर देखते हैं तो उसके ऊपर आप वाटर मॉलिक्यूल जो है वो चिपके हुए देखते हैं। जो एयर के अंदर वाटर मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट थे in the form of humidity, वो उस सरफेस पर आकर कंडेंस हो जाते हैं। ठीक इसी प्रकार से जो वाटर वेपर्स यहाँ पर सुपर सैचुरेटेड एयर में प्रेजेंट थे उनको एक सरफेस मिल जाएगा in the form of positive and negative ions, और वो इन पॉजिटिव नेगेटिव आयंस पर कंडेंस होना शुरू हो जाएंगे और आपको एक फॉगी ट्रेल जो है यहाँ पर आपको दिखाई देगी, ड्रॉपलेट्स की एक लकीर यहाँ पर दिखाई देगी जिसको हम विजुलाइज कर सकते हैं इस कैमरा से। बट क्योंकि यहाँ पर पूरा अंधेरा होता है तो अगर आपने इस पाथ को ट्रैक करना है तो पहले आपको इसको रोशन करना होगा, इल्यूमिनेट करवाना होगा। तो यहाँ से आपको लाइट भी साथ के साथ एंटर करनी होगी, तभी आप इन ट्रैक्स को, इस मिस्टी ट्रेल को, इस फॉगी ट्रेल को जहाँ पर आपके वाटर वेपर जो है वो इन आयंस के ऊपर कंडेंस हो रहे हैं वहाँ वहाँ आपको एक लाइन दिखाई देगी। उस लाइन को आप कैप्चर कर सकते हैं, उसकी पिक्चर्स निकाल सकते हैं इस कैमरा के थ्रू, बशर्ते अगर आप इसको लाइट से इल्यूमिनेट करवाएं। तो सेकंड पॉइंट में आप यही कुछ एक्सप्लेन करेंगे। Point number two, now when ionizing particles are made to enter inside the chamber through window W two, pair of ions are produced along its path. जब ionizing particles को आप इस चैम्बर के अंदर एंटर करवाएंगे थ्रू this Window W two. तो आयनाइजिंग पार्टिकल्स क्योंकि काफ़ी एनर्जेटिक होते हैं वो, और इसी वजह से वो एयर मॉलिक्यूल्स से कोलाइड करेंगे, उनसे इंटरेक्ट करेंगे और उनके एटम्स में से क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन्स को नॉकआउट करेंगे। जब एक एटम में से इलेक्ट्रॉन नॉकआउट होगा तो एक इलेक्ट्रॉन मीन्स एक नेगेटिव आयन और एटम जो पहले न्यूट्रल था वो पॉजिटिव आयन में कन्वर्ट हो जाएगा, means cation anion pair form होंगे और वो जो पेयर्स फॉर्म होंगे along the path of ionizing particles के अलोंग प्रोड्यूस होंगे। These ions act as condensation nuclei for vapors, that is water vapors would condense along the line of ions which is the path of ionizing particles. अब water vapors को एक न्यूक्लियाई मिल जाएगा, एक सेंटर मिल जाएगा जिसके ऊपर आकर वो कंडेंस हो सकते हैं और ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट हो सकते हैं। वो इन आयंस के ऊपर कंडेंस होना शुरू हो जाएंगे और आपको एक फॉगी ट्रेल और एक मिस्ट्री ट्रेल जो है, एक धुंध वाली लकीर जो है वो आपको दिखाई देगी। और ये किसको रिप्रेजेंट करेगी, ये लकीर जो है आयनाइजिंग पार्टिकल के पाथ को रिप्रेजेंट करेगी। A powerful and intense beam of light is used to illuminate the track of particle and photos are taken with a sensitive camera. अगर आपने इस लकीर को ऑब्जर्व करना है तो आपको इसको रोशन करना होगा, इसको चमकाना होगा और वो चमकाहट जो है आप इस लाइट के थ्रू लाएंगे जो कि powerful intense beam of light होगी। इस विंडो डब्ल्यू वन के थ्रू एंटर करवाएंगे और जब आपको यहाँ पर लाइट इल्यूमिनेट होगी तो आप कैमरा से, ये कैमरा जो है ऑटोमेटिकली उनकी फोटोग्राफ्स निकाल के आपको दे देगा, जिसके कारण आप डिटेक्ट कर पाएंगे कि ये आयनाइजिंग पार्टिकल कौन सा है, इसकी रेंज कितनी है, इसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी है, इसका मोमेंटम कितना है। बहुत कुछ आप पता लगा सकते हैं उन फोटोग्राफ की हेल्प से। तो स्टूडेंट्स सेकंड पॉइंट कंप्लीट हो गया है। इसके बाद क्या होगा वो हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट सेक्शन के अंदर। तो students third point of working में आप क्या लिख के आएंगे, एक बार आपने कैमरा से फोटोग्राफ्स निकाली तो उसके बाद क्या होगा, ये पिस्टन जो है पहले यहाँ पर आ गया था, ड्यूरिंग it's working वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन में वापस आ जाएगा और जितने भी आयंस यहाँ पर जनरेट हुए थे due to ionization of air molecules, उन आयंस को स्वीप आउट करवा लिया जाएगा बाय अप्लाइंग इलेक्ट्रिक फील्ड। जैसे पॉजिटिव आयन जो है वो नेगेटिव टर्मिनल की तरफ मूव करेंगे और नेगेटिव आयन जो है वो पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ मूव करेंगे। अगर हम एक इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करते हैं बाय अप्लाइंग एक्सटर्नल वोल्टेज, तो यहाँ से सारे आयन जो हैं चैम्बर से स्वीप आउट हो जाएंगे और चैम्बर जो है दोबारा यूज करने के लिए तैयार हो जाएगा और ये सारा काम जो है वो ऑटोमेटिक चलता है। तो स्टूडेंट्स आइए देखते हैं कि थर्ड पॉइंट में आप क्या लिखेंगे। After taking photograph the piston is pushed back to its original position. जैसे ही आप फोटोग्राफ्स आपको मिल जाएंगी वैसे ही पिस्टन जो है वो यहाँ से यहाँ पर आ जाएगा, ओरिजिनल पोजीशन में आ जाएगा।
And electric field is applied to sweep out all the ions inside the chamber. क्योंकि आपको पॉजिटिव नेगेटिव आयंस मिले हैं तो इन पॉजिटिव नेगेटिव आयंस को स्वीप आउट करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर दो, मीन्स एक एक्सटर्नल वोल्टेज अप्लाई कर दो, जिसकी वजह से पॉजिटिव आयन जो है वो नेगेटिव टर्मिनल की तरफ चले जाएंगे और नेगेटिव आयंस जो है वो पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ चले जाएंगे और चैम्बर से आयंस जो है वो स्वीप आउट हो जाएंगे। The chamber is ready for reuse. अब आप चैम्बर को दोबारा इस्तेमाल में ला सकते हैं। This process is repeated automatically. ये काम जो है वो चलता रहेगा और आपको न्यूक्लियर रेडिएशंस की डिटेक्शन और आपकी न्यूक्लियर रेडिएशंस के पाथ जो हैं वो विजुअलाइज होते रहेंगे। तो स्टूडेंट्स, वर्किंग कंप्लीट हो गई है। इसके बाद आप इस टॉपिक में और क्या ऐड करके आएंगे वो हम देखेंगे आने वाले सेक्शंस के अंदर। तो स्टूडेंट्स, अब हम जानते हैं कि अगर आप पार्टिकल्स के ट्रैक्स को विजुलाइज कर लेते हैं, उनके पाथ को कैप्चर कर लेते हैं, तो आपको कैसे पता चलेगा कि कौन सा न्यूक्लियर पार्टिकल जो है वो यहाँ से एंटर किया था, मीन्स आप कैसे डिटेक्ट करेंगे आयनाइजिंग पार्टिकल को। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर हम ट्रेसेस देखेंगे। जो अल्फा पार्टिकल के ट्रैक्स होंगे वो कुछ आपको इस प्रकार से दिखाई देंगे। ये आपके थिक और स्ट्रेट ट्रैक्स होंगे, लगभग पाँच सेंटीमीटर लंबे होंगे ये, क्योंकि आप जानते हैं कि अल्फा पार्टिकल जो पार्टिकल्स हैं वो हैवी पार्टिकल्स हैं, मैसिव पार्टिकल्स हैं। मैसिव पार्टिकल होने की वजह से इनकी आयनाइजिंग पावर ज़्यादा होती है और ये मोर नंबर ऑफ आयंस जो हैं वो प्रोड्यूस करेंगे इनसाइड the chamber, जिसकी वजह से आपको ट्रैक्स जो हैं वो स्ट्रेट और थिक दिखाई देंगे। तो स्टूडेंट्स, आप फर्स्ट पॉइंट में क्या लिखेंगे, अल्फा पार्टिकल ट्रैक्स। तो उनके ट्रैक्स आप ऐसे बना के दिखाएंगे। Thick and straight tracks as alpha particles being heavy causes more ionization of air molecules. तो इनके जो ट्रैक्स होंगे वो थिक होंगे, स्ट्रेट होंगे, क्योंकि अल्फा पार्टिकल्स हैवी पार्टिकल्स हैं तो ये एयर मॉलिक्यूल्स की ज़्यादा से ज़्यादा आयनाइजेशन करेंगे। More number of positive and negative ions produce करेंगे, जिसकी वजह से कंडेंसेशन ज़्यादा होगी वाटर वेपर्स की इन आयंस के ऊपर, और आपको ट्रैक्स जो हैं वो स्ट्रेट और थिक दिखाई देंगे। इसके बाद हम बात करेंगे कि अगर बीटा और गामा पार्टिकल्स अगर आप एंटर करवाएं, उनको डिटेक्ट करवाएं, तो उनके ट्रैक्स आपको किस तरह के दिखाई देंगे। तो स्टूडेंट्स, आइए देखते हैं कि बीटा पार्टिकल के ट्रैक्स किस प्रकार के दिखाई देंगे। बीटा पार्टिकल्स क्योंकि लाइट पार्टिकल्स हैं तो जब वो चैम्बर में एंटर करेंगे तो वो एयर मॉलिक्यूल्स की कम आयनाइजेशन करेंगे, जिसकी वजह से जो इनके ट्रैक्स होंगे वो थिन होंगे, क्रुक्ड होंगे और आपको कुछ इस प्रकार से वो दिखाई देंगे। तो ये आपने थिन बनाने हैं। Thin and crooked as beta particles being light causes less ionization of air molecules. तो बीटा पार्टिकल्स के ट्रैक्स इस प्रकार से होंगे। अगर ऐसे ट्रैक्स आपको मिल रहे हैं तो आप समझ जाएंगे कि न्यूक्लियर रेडिएशंस जो हैं वो यहाँ पर बीटा पार्टिकल्स से बनी हुई हैं। तो स्टूडेंट्स, इसके बाद हम बात करेंगे गामा पार्टिकल्स के ट्रैक्स के बारे में।
तो स्टूडेंट्स आइए बात करते हैं गामा रे ट्रैक्स के बारे में। देखिए स्टूडेंट्स, अगर यहाँ से एंटर होने वाली न्यूक्लियर रेडिएशंस गामा रेज हैं तो ट्रैक्स जो है वो कुछ इस प्रकार से दिखाई देंगे। एक्चुअली ये वैसे ट्रैक्स नहीं बनाते जैसे हमारे अल्फा और बीटा पार्टिकल्स बना रहे थे। गामा रेज जो है वो बेसिकली फोटॉन्स होती हैं। जब फोटॉन्स जो हैं एयर मॉलिक्यूल्स के साथ इंटरेक्ट करते हैं तो एयर मॉलिक्यूल जो हैं उन फोटोन से एनर्जी एब्जॉर्ब कर लेते हैं और इलेक्ट्रॉन जो है उनमें से नॉकआउट हो जाते हैं। तो जो इलेक्ट्रॉन नॉकआउट हुए हैं उनकी वजह से जो ट्रैक्स बनेंगे वो ये वाले ट्रैक्स आपको दिखाई देंगे कुछ इस प्रकार के। तो आप इसमें यही लिखेंगे, don't produce tracks as such. ये वैसे ट्रैक्स प्रोड्यूस नहीं करते जैसे अल्फा और बीटा पार्टिकल्स कर रहे थे। The tracks seen are those caused by electrons which have absorbed energy from photons and have escaped from atoms. ये जो कुछ भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है ये सारा कुछ इलेक्ट्रॉन का किया धरा है। ये वो इलेक्ट्रॉन्स हैं जिन्होंने गामा रेज फोटोन से एनर्जी एब्जॉर्ब कर ली थी और वो एटम में से बाहर निकल गए थे। ये उनकी वजह से दिखाई देगा, उन इलेक्ट्रॉन्स की वजह से आपको दिखाई देगा जो कुछ भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको इस, इस प्रकार का। तो स्टूडेंट्स ट्रैक्स की बात तो हो गई, इसके बाद हम बात करेंगे principle of Wilson cloud chamber के बारे में। तो स्टूडेंट्स आइए बात करते हैं principle of Wilson cloud chamber के बारे में, जिसको आपने इंट्रोडक्शन के बाद में ही लिखना है। मैंने आपको सबसे लास्ट में इसलिए एक्सप्लेन कर रहा हूं ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। तो स्टूडेंट्स Principle क्या है? देखिए स्टूडेंट्स, जब हमने न्यूक्लियर रेडिएशंस इस चैम्बर में एंटर करवाई थी तो एयर मॉलिक्यूल्स की आयनाइजेशन हुई थी और पॉजिटिव नेगेटिव आयंस प्रोड्यूस हुए थे और उन्हीं पॉजिटिव नेगेटिव आयंस के ऊपर सुपर सैचुरेटेड वेपर्स कंडेंस हुए थे, जिसकी वजह से हमें न्यूक्लियर रेडिएशंस के पाथ को ट्रैक करने में हेल्प मिली थी। तो स्टूडेंट्स यही इसका principle है, means it is based on the principle of ionization of gas. तो स्टूडेंट्स आप इसमें यही लिखेंगे, it is based on the principle that when ionizing radiations are made to pass through a gas it ionizes the gas. तो स्टूडेंट्स जैसे ही एक आयनाइजिंग रेडिएशन किसी एटम से इंटरेक्ट करती है तो उसके आउटर मोस्ट शेल से इलेक्ट्रॉन जो है वो बाहर निकल जाता है और जिस एटम ने इलेक्ट्रॉन लूज किया है वो पॉजिटिव आयन में कन्वर्ट हो जाता है और इलेक्ट्रॉन तो बाहर निकला ही है, मीन्स एक नेगेटिव आयन भी प्रोड्यूस होगा। तो पॉजिटिव नेगेटिव आयंस जो है वो प्रोड्यूस होते हैं जब आयनाइजिंग रेडिएशंस किसी गैस में से पास होती है और इन्हीं आयंस के ऊपर सुपर सैचुरेटेड वेपर जो है वो कंडेंस होते हैं, क्योंकि ये आयंस जो हैं they act as a condensation nuclei for saturated vapours. तो स्टूडेंट्स लास्ट में एक लाइन और लिख देंगे आप, super saturated vapours condense more readily on ions. Super saturated vapours को कंडेंस होने के लिए किसी सरफेस की जरूरत पड़ती है, और ये जो आयंस हैं ये उस सरफेस का काम करेंगे जिस पर सुपर सैचुरेटेड वेपर जो है वो कंडेंस होंगे और न्यूक्लियर रेडिएशन का पाथ जो है वो बड़ी आसानी से आप ट्रैक कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स ये था principle. इसके बाद हम बात करेंगे कि आप इस चैम्बर से क्या-क्या इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स आइए बात करते हैं application of Wilson cloud chamber के बारे में। देखिए स्टूडेंट्स, wilson cloud chamber की हेल्प से आप ना केवल न्यूक्लियर रेडिएशंस को डिटेक्ट कर सकते हैं, साथ के साथ उनके पाथ को विजुलाइज भी कर सकते हैं और साथ के साथ आप न्यूक्लियर रेडिएशंस के इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स जैसे कि मोमेंटम एंड काइनेटिक एनर्जी को भी फाइंड आउट कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना होगा, wilson cloud chamber को एक एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखना होगा। जब भी चार्ज पार्टिकल किसी मैग्नेटिक फील्ड में से पास करता है तो उसके ऊपर एक मैग्नेटिक फोर्स लगती है जिसको हम डिनोट करते हैं एफ बी से, और उसकी वैल्यू कितनी होती है, Q V B sine theta. तो स्टूडेंट्स जब भी एक चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में से पास करता है then it describes a circular path, और सर्कुलर पाथ में किसी चीज को मूव करवाने के लिए आपको जो फोर्स की जरूरत पड़ती है वो सेंट्रीपिटल फोर्स होती है, और यहाँ पर जो नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स मिलेगी इस चार्ज पार्टिकल को सर्कुलर पाथ में मूव करने के लिए, that will be provided by magnetic force. तो मैग्नेटिक फोर्स और सेंट्रीपिटल फोर्स यहाँ पर इक्वल होंगी, तो मैग्नेटिक फोर्स की जगह आप रखेंगे Q V B sine theta, और यहाँ पर सेंट्रीपिटल फोर्स का जो फॉर्मूला होता है वो होता है M V square by R, जहाँ पर आर जो है वो इस सर्कुलर पाथ की रेडियस है। तो स्टूडेंट्स अगर हम फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल लगाएं, अगर चार्ज पार्टिकल ऐसे मूव कर रहा है और मैग्नेटिक फील्ड हमने ऐसे अप्लाई किया है तो जो फोर्स है वो ऐसे लगेगी, means velocity of charge particle और फोर्स के बीच में जो एंगल बनेगा according to Fleming left hand thumb rule वो नाइन्टी डिग्री बनेगा। तो साइन नाइन्टी जो है वो वन होता है, तो अगर आप यहाँ पर साइन नाइन्टी पुट करेंगे तो ये वन हो जाएगा, तो वी से we cancel हो जाएगा, तो यहाँ से आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके एम वी की वैल्यू निकालेंगे, वो निकल के आएगी क्यू बी आर, जो कि एम वी जो है वो मोमेंटम के बराबर होता है। तो मोमेंटम जो है क्यू बी आर आ गया, अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड पता हो गया हमें कितना है, चार्ज पता होगा चार्ज पार्टिकल पे कितना है, रेडियस हम निकाल सकते हैं इस सर्कुलर पाथ की, तो हम मोमेंटम निकाल सकते हैं। अगर हमें मोमेंटम पता चल गया तो काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम में जो रिलेशन होता है kinetic energy is equal to P square by two M, इस रिलेशन को यूज करके हम काइनेटिक एनर्जी फाइंड कर सकते हैं, where m is the mass of charge particle. तो स्टूडेंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है ये in the field of nuclear and particle physics. तो स्टूडेंट्स I hope आपको आज का टॉपिक जो है वो अच्छे से क्लियर हुआ होगा। मिलेंगे किसी और important topic of nuclear physics के साथ। Till then take care.